आईए, सुनिये, देखिये, समझिये, सनातन सत्य, जैसी द्रिष्टी, वैसी स्रिष्टी, द्रिष्टी विज्यान, गुदरत, गुदरती रचना, एवं कुदरत के कानोन से शाश्वस सुख की प्राप्ती, जोद्पुर के परंपुच महात्मा, उपासक, प्रोफेसर, डॉक्टर, सोहन राज तातेड के निर्देशन में, सनातन सत्य, जैसी द्रिष्टी, वैसी स्रिष्टी, द्रिष्टी विज्यान, स्वास प्रिक्षा के विविद्प्रियोग, स्वास प्रिक्षा का अर्थ होता है कि आते जाते स्वास को देखना, जब हम किसी वस्तु को एकागरता से देखना प्रारंब कर जाते हैं, उसी में लीन हो जाते हैं, उसी में खो जाते हैं, उसी में एकाकार हो जाते हैं, उसी में तादात में और तार्तम में हो जाता है, ऐसी इस्तती के अंदर राग द्वेश नहीं होते हैं इसलिए प्रिक्षा ध्यान का अर्थ होता है प्रिक्षा का मतलब देखना ध्यान का मतलब एकागरता से देखना कैसे चाए खुली आँख से देखो चाए बंद आँख से देखो देखना राग द्वेस रईत होकर राग द्वेस मुक्त होकर देखना ये प्रिक्षा ज्यान है और इसका जो एक प्रियोग आजम करने जा रहे हैं स्वांस प्रिक्षा का आते जाते स्वांस को देखना और उसके साथ में अनुलोम विलोम और कपालवाती बस्तरी का ये स्वास के जो प्रयोग है ये प्रनायाम के प्रयोग है प्रनायाम का अर्थ होता है प्रान का आयाम करना प्रान को संतुलित करना प्रान को नियंतृत करना प्रान को सही दिशा में प्रवाइत होना ये प्रनायाम का अर्थ होता है तो आज का हमारा एपिशोड है ये एक प्रियोग का एपिशोड है और प्रिक्षा ध्यान का कोई भी प्रियोग किया जाता है तो पहले कायोत सर्ग किया जाता है वैसे अपने आप में कायोत सर्ग 45 मिनट का जो प्रियोग है लेकिन मैं जो है इसको संक्षेप के अंदर दो चार पांच मिनट में करके फिर आगे बढ़ूंगा तो आखें को मलता से बंद, रीड की अड़ी, एंटीना की तरह सीधी और हमारे हात्रों की मुद्रा, ध्यान मुद्रा और आप उस आशन में विराजमान हो जाएं जिसके अंदर आदा गंटा बड़े ही सुख के साथ, आराम के साथ में विराजित हो सकें चाहे आपका सुखाशन है, चाहे पदमाशन है, या खड़े रह करके, बैट करके, सोके आप कैसे भी इसको जो है स्वांस प्रिक्षा के प्रियोग कर सकते हैं अब अपना चित, यानि हमारा ध्यान है उसको चित बोलते हैं, उस चित को पूरे शरीर में गुमा करके और आपको auto suggestion देना है कि पूरा शरीर शितिल हो जाए फिर अनुभव करना है कि पूरा शरीर शितिल हो रहा है फिर और गैरा अनुभव करना है सितिल हो गया है तो पहले अपने शरीर का निचला भाग एक के करके बाएं पैर के अंगुटे से लगाकर कमर तक यह निचला भाग यहाँ परचित को घुमाना है और जो है auto suggestion देना है शरीर के निचले भाग बाएं पैर के अंगुटे से लेकर के आपको कमर तक जो है चित को घुमाईए और यह auto suggestion देजिए के मेरे शरीर का निचला भाग सितिल हो जाए अनुबव कीजिए शरीर का निचला भाग सितिल हो रहा है गेरा अनुबव कीजिए शरीर का निचला भाग सितिल हो गया है अब शरीर का मद्यभाग कमर दोनों हाथ और अमारा पेट और चाती शरीर के मद्यभाग में चित को घुमाईए और auto suggestion दीजिए कि शरीर का मद्यभाग सितिल हो जाए अनुबव कीजिए शितिल हो रहा है गेरा अनुबव कीजिए शितिल हो गया है इसी तरह से शरीर का उपरी भाग सिर पूरे सिर के पूरे भाग में चित को घुमाईए और अटो suggestion दीजिए कि शरीर का उपरी भाग सितिल हो जाए अनुबव कीजिए शितिल हो रहा है गेरा अनुबव कीजिए शितिल हो गया अब एक बाग चित को पूरे शरीर में गुमाईए और अटो suggestion दीजिए पूरा शरीर रुई की बाग हलका हो गया हलका हो गया है अनुबव कीजिए मेरा शरीर इतना हलका हो गया है कि अपने इस्तान से उपर उट गया है शरीर सितिल अब दोनों नतुनों के बीच में चित को केंद्रित कीजिए और स्वांस को आते जाते स्वांस को देखिए थोड़ा लंबा कीजिए लंबा स्वांस लीजिए जब स्वांस लिया जाता है पेट पूलना चाहिए जब स्वांस निकलता है पेट सिकुडना चाहिए लंबा स्वां, गैरा स्वां, शम्तल स्वां, ठंडा स्वां, मेरा स्वां, शितिल हो रहा। लंबा हो रहा, गैरा हो रहा। जब व्यक्ति आनंद की इस्ति में होता है, एक मिनट में सोडा स्वांस लेता है। लंबा स्वां, गैरा स्वांस, सम्तल स्वां, स्वांस की संख्या घट रही है। प्रति मिनट सोला से चोदा, बारा, दस और आठ पे आ गए। मेरे स्वांस की संख्या घट रही है। लंबा स्वां, गैरा स्वांस, सम्तल स्वांस, ठंडा स्वांस आ रहा है, जा रहा है। शरीर सितिल, स्वां सितिल, अब हम अनलोम विलोम करेंगे, कि जो हमारा राइट साइड का नतुना है, उसको बंद करके लेप्ट साइड से सांस लिया। लंबा सांस लें, लेप्ट साइड के नतुने को बंद किया, राइट साइड से सांस निकाला। राइट साइड से सांस बरिये, पिंगला से, सूर्य नाड़ी से, और इडा, चंदर नाड़ी में छोड़ दीजिए। चंदर नाड़ी से गहरा सांस लिजिए, लंबा गहरा सूर्य नाड़ी से निकाल दीजिए। इस प्रकार अनुलोग विलोग हो गया। हमने लंबा गहरा स्वांस का सितिल का प्रयोग किया। सोला से आठ पे आए अनुलोग विलोग का प्रयोग किया। अब हम इसी मुद्रा के अंदर बैटे हुए कपाल भाती ही। यानि हमारे पेट को जो है हम उचा नीचा करेंगे और दोनों नतुनों से सांस लेते हुए आराम के साथ दबाब नहीं डालना है। यानि ज्यादा से ज्यादा ऑक्सिजन हमारे फैब्रों में बरे और ज्यादा से ज्यादा कार्बन डाई ऑक्साइड बाहर निकले। इसी लिए हम यह प्रयोग कर रहे हैं। कपाल भाती का प्रारंब कीजिए। मैं आपको डेमो दे रहा हूँ। फिर आप जितना आपके पास अनुकूल समय हो उतनी देर तक कपाल भाती करें। हमने कपाल भाती का प्रयोग किया। उससे हमारे जो अंदर स्वास ज्यादा भरा और बाहर कार्बन डाय ऑक्साइड ज्यादा निकली। अंदर ऑक्सिजन ज्यादा आई। अंदर ऑक्सिजन ज्यादा आने से पैपड़े में रक्त की सपाई हो रही है। तो ज्यादा ऑक्सिजन लेना और ज्यादा कार्बन डाय ऑक्साइड निकालना उसके लिए कपाल भाती की जाती है। अब जो लोग हार्ट के पेशेंट हैं व्रद हैं वो करपया बस्तरी का नहीं करें। लेकिन जो जवान हैं वो बस्तरी का कर सकते हैं। तो अब हम इसी पोजीशन के अंदर बस्तरी का का प्रियोग करते हैं। कपाल भाती और बस्तरी का में अंतर ये हैं। कपाल भाती में दीरे से लंबा स्वास लिया जाता है। दीरे से लंबा स्वास छोड़ा जाता है। बस्तरी का के अंदर जल्दी जल्दी दौंकनी की तरह लंबा स्वास लिया जाता है। और स्वास छोड़ा जाता है। तो ये कुछ हमने प्रियोग किये हैं और भी प्रियोग किये जा सकते हैं। अब मैं इन प्रियोगों के लाब और हमारे स्वास्ते पर इनके सूप रभाव के बारे में बताना चाहूंगा। आप दीरे दीरे अपनी आँखों को खोलिए और मू लवस्ता में आईए। ये सारा प्रियोग हमने प्रभू की करपा। भीतर बिराजमान प्रभू जिसकी ताकत से मैं बोल रहा हूं और प्रियोग कर रहे हैं। उस प्रभू ने हमको आशिरवाद दिया। उसकी आजरी से ये प्रियोग हुआ। तो प्रभू का दिया हुआ आशिरवाद है। वो हमारे दोनों हाथों की हतेलियों पर आगया है। उन हतेलियों को मसलिये और तीन बार उस आशिरवाद को अपने सिर के उपर जो है इस्तानांत्रित करें रभू का आशिरवाद आपको बिला बाई और बेनों हमने स्वांस जो है प्रिक्शा के कुछ प्रयोग किये श्वांस के सभी प्रियोग बहुत आनन्दाई होते हैं अच्छे परिणाम देते हैं यह हमारे सौभाव को बदलते हैं، हमारी प्रकर्ति को बदलते हैं हमारे मूड को बदलते हैं और हमारे कशाए प्रोध, एंकार, माया लोग को वो उक्षान्त करते हैं तो देखिए कि जो पहला प्रयोग हमने किया था कि 16 की जो स्वास की हमारी संक्या थी वो घड करके 14, 12 और 8 तक आ गई क्योंकि स्वास को हमने दीरे दीरे लंबा लिया और लंबा छोड़ा ये स्वास को लंबा लेना और लंबा छोड़ना एक ये बहुत बड़ा संभाव का प्रयोग है ये करने से स्वास की संक्या गटने से मैं बड़े आत्म विश्वास के साथ आपको शास्तों के आदार पर मेडिकल साइंस के प्रयोगों के आदार पर बताना चाहता हूँ के स्वास की संक्या गटने से जो आपका कशाय है प्रोध है मान है माया है लोब है वो घट जाते हैं उनका उप्षमन होता है तो देखिए सास्तों के अंदर कशाय उप्षमन की इतनी बड़ी बात की गई है लेकिन प्रयोग नहीं बताया गया है सिद्दान तो बता दिया गया है कि कशाय उप्षमन करने से कर्मों का नाश होता है स्वास्ते अच्छा रहता है मूड अच्छा रहता है और आप सभी तरह के अपरादों से इंसा से मुक्त हो जाते हैं क्योंकि ये बुराईया करने वाली ये चार बड़ी बीमारिया है इसलिए इसका नाम कशाय है कशाय का मतलब कसने वाला हमारी आत्मिय गुणों को कसने वाला आत्मिय गुणों की गाहत करने वाला इसी कोई कशाय कहा जाता है और ये कशाय ही करम बंदन का कारण है जो हमें भव बवानतर में बढ़काने वाले है यही चार कारण है इनको जीतने वाला जीतिंद्रिय कहलाता है केवली कहलाता है अरियंत कहलाता है जितने भी 24 तीर तंकर हुए सबी ने ये उपदेश दिया प्रियो कि ये जीवन में उतारा कि इन स्वांस प्रिक्षा के माध्यम से कशायों को शितिल करके और दीरे दीरे अपने कार्मन्ट सदीर को काट करके कम करके गनत्र को कम करके और वो केवल ज्यान को प्राप्त करके सिद्ध बुद्ध और मुक्त बने स्वांस के प्रियोग अत्ति उत्तम प्रियोग है स्वास्त की बात करें तो हमारा स्वास्त स्वांस के जो प्रियोग मैंने कराया और भी बहुत से प्रियोग वह सकते हैं, शीतली है और पगिरा है, तो उनके प्रियोग करने से हमारा स्वास्ते, चाहे हमारा शारिरिक स्वास्ते हो, चाहे मानसिक स्वास्ते हो, चाहे हमारा बावनात्मक स्वास्ते हो, चाहे हमारा अध्यात्मिक स्वास्ते हो, सभी पे हम जो यह प्रयोग करा रहे हैं इसका कोई रियक्शन नहीं होता है और इनका सबसे बड़ा चमतकार कहिए, सबसे बड़ी सिद्धी कहिए, सबसे बड़ी रिजल्ट कहिए, इस हाथ दे और इस हाथ ले. आप इन प्रयोगों को करो और करते ही तुरंत आपको एक परसेंट, दो परसेंट, पांच परसेंट, दस परसेंट आपको अनुभूती चालू हो जाएगी. हम कोई मेडिशन लेते हैं तो हम ये जज्जमेंट करते हैं इस मेडिशन को लेने से 2%, 5%, 10% फाइदा हुआ तो कुछ समय तक लगातार लेने से हमको पूरा फाइदा हो सकता है वो भीमारी जट से कट सकती है तो उसी तरीके से जो मेन इसका मेजरमेंट है आपको कितना फाइदा हो रहा है तो ये स्वास के प्रियोग करते ही आपको तरुंत कुछ ही मिन्टों के अंदर फाइदा मैसूस होने लगेगा आप में हलका पनाएगा आपका मानसिक स्ट्रेस स्ट्रेन है वो समापत हो जाएगी और आपके मशल्स जो है वो जो मुलायम पड़ जाएंगे और उसके अलावा आपको मूड अच्छा दिकाई देगा और मूड अच्छे का मतलब होता है कशाई कशाई उपसमन हुए हैं कशाई निर्मल बने हैं और आपका अध्यात्मे की बात करें तो आपको रुची जागरत होगी ये करने से जब हमारी बोड़ी में एस्टेमिन आ जाएगा तो हम ये चिंतन करने लग जाएंगे कि इसको तो और किया जाए लंबे समय तक किया जाए तो जब हमारे में अध्यात्मिक लाब मिलता है अध्यात्मिक्ता की और हमारा रुजान होता इसका मतलब हम भीधरी जगत में गोते लगाने चालू कर देते हैं अपनी पैचान के कारिय में लग जाते हैं देखिए दुनिया में जो है सबसे कटिन कारिय है अपनी पैचान करना हम दुनिया क्यों बहुत जानते हैं एक छोटा बच्चा भी जब गूगल को खंगालता है तो वो कहता है कि मैं तो सत जानता हूं इस विशे की मुझे पूरी जानकरी है तो वह जानकरी तो माध्यम से मिली लेकिन हम अपने आपको कितना जानते हैं और जो व्यक्ति अपने आपको जानने लग जाता है यानि अपने स्वरूप की पैचान करता है और पैचान करके उसको दीरे दीरे अब्यस होकर जानने लगता है फिर उसका रिलाइजेशन करने लग जाता है जिसको अनुभूती कहते हैं और एहसास होने लग जाता है कि मन वचन का ऐसे मुक्त, ऐसा मैं शुद्धात्मा हूँ, शुद्धात्मा की अनुभूती चालू होती है, कि ये मेरा शरीर अलग है, मैं अलग हूँ, ये अनुभूती होने से बेद विज्ञान होता है, ज्याता दृस्टा बाव की जागरती ह होती है जुदापन की जगरती होती है और अपने आप का स्थित्व मालूम होता है स्वाफर का विवेक होता है हम जब भीतर प्रवेश करते हैं स्वास प्रेक्षा के माध्यम से तो हमको सबसे बड़ी अनुभूती होती है कि चेतन मेरा स्व है, जड मेरा पर है, यानि ये शरीर इसे जशरीर से जुड़े हुए सब समंद, सब नाते, रिष्टे, धन, संपत्ती, पद, प्रतिष्टा, जितनी भी परीदी जो जड से बनी हुई है, वो पर है, जिसको स्व पर का विवेक हो गया, और तो निश्चित और से मान के चलिए, स्व और पर, इन दोनों की जानकारी होनेकार हुआ, जुदापन की जागरती, जड और चेतन का जुदापन होना, और जो है, ग्याता दृष्टा बनना, मतलब इसको स्व के माध्यम से पर को देखना, और उसके बाद के अंदर, जो है, हमारे को अपनी अनुभूती प्रारण हो जाती, बेद विग्यान हो जाता है, जड अलग है, मैं अलग हूँ, जड तो मेरा सादन है, ये जड रूपी सरी पिछले जनम के करम के भुगतान के लिए मिला है, ये अलग है, मैं अलग हूँ, और जब ये जुदापन की कारवाई चालू होती, तो द्रस्टी विग्यान आता है, हमारा सनातन सत्य कारिकरम जो हम आपको दे रहे हैं, उसका आधार है कि कुदरत, कुदरती रचना और कुदरत के कानून पर आधारित है, और ये आधारित होने के कारण हम आपकी रॉंग बिलीव को समाथ करते हैं, आपकी राइट को समाथ करना और राइट बिलीव को देना इसको कहते हैं द्रस्टी विग्यान, हमारा जो ये सनातन सत्य कारिकरम है, यह जो है कोई स्रस्टी का परिवर्तन नहीं करता, मन बुद्धी और चित वगरा कहिए, या मन वचन काया कहिए, इनके शुद्धी करन की, इनको सुदा आरने की, कोई भी बात नहीं करती, वह हमारे सनातन सत्य का विशय नहीं हैं, हमारा तो विशय है कि द्रस्टी की आराद ना करना, यानि आपके जो भीतर, जो एक द्रस्टी यानि समझ है, उस समझ के अंदर सम्यक ज्यान और सम्यक दर्शन को फिट कर देना, जैसे कि वेर में सौफ्ट वेर फिट किया जाता है तो ये हमारा जो मस्तिश्क है वो हार्ड वेर है उसके अंदर आप सम्मे ग्यान दर्शन को फिट कर दो केंदर में अपने प्रभू अपने सुरूप अपनी आत्मा को रख करके जिसको की हमें पाना है हमारे जीवन का अल्टिमेट ये है कि हमारा जो सौरूप है हमारा मूर सौरूप परमात्मा का है उस परमात्मा सौरूप को प्राप्र करना हमारा लक्ष है इसलिए हमने इसको केंदर में रखा है देखिए जब अरजुन स्यद्रोप दी के सयंबर में आजिर हुआ बहुत से जो है उस वक्त के अंदर राज कुमार आये थे उचा गया सबको तो कोई तो कहने लगा कि मुझे गोंगी मचली दिकाई दे रही है कोई कहने लगा कि जो पिंजरे में ये मचली गोम रही है वो मुझे दीख रहा है कोई कहने लगा कि मुझे पानी की परचाई दिख रही है जब अरजुन को बोला गया तो उसने का मुझे तो मात्र जिस गूमती हुई मचली की आँख का बेदन करना है वो ही दिखती है उसके अलावा कुछ भी नहीं दिखता है यानि ऐसा व्यक्ति जो है जो की अपने लक्षे को केंद्रित कर देता है वो है अमारी आत्मा को पाना तो स्वांस और प्रिक्षा के विवेद प्रियोग हमने जो किये उससे हमको अपने सुरूप की जानकारी हुई है और लगातार करते रहोगे तो होती रहेगी सर्वे बहुन तो सुगिना, सर्वे संतो निरामया लोग के सब्जियों को सुख मिले, शांती मिले आनंद मिले, प्रेम मिले, सोहाद मिले और सब को भुक्ती मिले आपके परती मंगल बावना ओम शान एक ऐसा अंतराष्ट्रिय ख्याती प्राप्त मानव जो गुरू प्रेर्णा से पिछले 20 वर्षों से वान प्रस्थ जीवन जीते हुए 24 घंटे मानवता की सेवा में सनलगन है एक ऐसा मानव जो अभी राष्ट्रिय अंतर राष्ट्रिय टीवी चैनलों पर 7500 एपिसोड के माध्यम से सनातन सत्य आत्म विज्ञान एवं पनुरुथान व्यवहार एवं निश्चय जगत के जीवनों प्योगी विश्यों पर हिर्दैस पर्शी प्रवचन कर चुका है उस मानव का नाम है महात्मा उपासक प्रोफेसर डॉक्टर सोहन राज तातेड प्रोफेसर तातेड दुवारा योग दर्शन शिक्षा विशयों पर रचित पिएशडी स्थर के 250 शोध गरंथ भारत के 100 प्रतिष्ठित विश्वविद्यालयों में शोधार्थी पढ़ रह हैं तथा वे सभी शोध गरंथ वहां की सेंट्रल लाइबरेरियों में उपलब्ध हैं महात्मा सुहन राज ने अभी तक हजारों स्कूलों कॉलेजों विश्वविद्यालयों एवं संस्थाओं में सेमिनार वर्क्शॉप कैम्प लगाकर लाखों विद्यार्थियों को यो उप्योग, दर्शन, शिक्षा का प्रशिक्षन देकर उन्हें सुसंसकारित किया। डॉक्टर तातेड ने भारतिय संस्कृति उत्थान के 4000 से अधिक समसामियक विश्यों पर आर्टिकल लिख कर ओनलाइन जनरल पत्रिकाओं वेप साइट्स पर प्रकाशित किया जिसका उ प्रुब संदेश, आज का मंगल भावना योग, आदी चिंतन वेप साइट्स, ट्वीटर, ब्लॉगर, फेस्बुक, यूट्यूब, माध्यमों से लाखों लोग अपना जीवन निर्मान कर रहे हैं। प्लॉगर, ट्वीटर और इंस्टाग्राम पर देख चुके हैं। ट्रुब प्लॉगर, ट्रुब ट्रुब कर दो सरेंगे प्रोड़ू कर दो दो कर दो